कर्मचारियों को बेवजह परेशान करना CMS को पड़ा भारी। जिला अस्पताल में महिला CMS और Pharmacist आमने सामने आ गए। CMS को हटाए जाने की मांग को लेकर Pharmacist ने कामकाज ठप कर दिया और जमकर हंगामा और नारेबाजी की। स्वास्थ्य सेवाएं ठप करने की धमकी के बाद अपर निदेशक स्वास्थ्य ने CMS को उनके पद से हटा दिया है। फिलहाल Pharmacist ने हड़ताल खत्म कर दी है। आपको बता दें कि महिला अस्पताल की CMS अपनी ऊंची राजनीतिक पहुंच की धमकी देकर अपने अधीनस्थ कर्मचारियों और डॉक्टर्स को धमकाती थी।
और किस लिए आप हड़ताल पे गए थे? अब कौन कौन सी मांगे मान ली गई हैं?
देखिए, ऐसा था कि यहाँ पर जो महिला चिकित्सालय में जो मुख्य चिकित्सा अधीक्षक के पद पर डॉक्टर अशोक रस्तोगी जी को तैनात किया गया था और उनको कार्यवाहक CMS बनाया था, तो वो अपना वो एसएनसीयू तो नहीं देखते थे। चाइल्ड स्पेशलिस्ट होने के नाते उनका एक ही काम था कि सुबह 11 बजे से आके अपने कार्यालय में बैठ जाना और रात को 8 बजे तक कभी इस कर्मचारी को ये लेटर देना, कभी उस कर्मचारी को ये लेटर देना। तो हम लोग लेटरों का जवाब ही, बहुत सी चीजें तो मौखिक रूप से भी हो सकती हैं, आपके मौखिक रूप से भी आदेशों का पालन होगा, लेकिन हम अगर पत्रों का ही जवाब देते रहेंगे तो आप फिर हम काम कब करेंगे, आम जनता का काम कब करेंगे। तो हमारा यही था कि ऐसे अधिकारी के अधीनस्थ हम लोग कार्य करेंगे तो ना तो आम जनता का भला होने पाएगा और ना ही हम लोग अपने कार्य को अंजाम दे पाएंगे। तो इसी को लेकर हमारे प्रशासन से ये डिमांड थी कि ऐसे अधिकारी की जगह पर अगर आपको लगता है जिनको कि किसी प्रकार का कोई प्रशासनिक तजुर्बा नहीं है, तो किसी ऐसे अधिकारी को बैठा लिए जिसको कि ये सारी चीजें विधिवत रूप से संपन्न हो सके। क्योंकि मुख्य ये जो महिला चिकित्सालय है, महिला चिकित्सालय का कार्य पूरी तरह से ठप पड़ा हुआ था, हर चीज हर तरफ हापाधापी पड़ी हुई थी, कायदे से पब्लिक का कोई कार्यक्रम नहीं, कार्य नहीं हो पा रहा था। तो इन्हीं सारी चीजों को देखते हुए, आम जनता की तकलीफों को भी देखते हुए और हम लोगों की भी अपनी समस्याओं को लेकर हम लोगों का डिमांड थी कि इनको इनके स्थान पर किसी दूसरे व्यक्ति को चार्ज दे दिया जाए जब तक कि परमानेंट कोई मुख्य चिकित्सा अधीक्षक नहीं आती है।
तो क्या दिया गया किसी को चार्ज?
तो हमारी डीएम साहब से भी वार्ता हुई थी, हमारी सीडीओ साहब से भी आज वार्ता हुई और मुख्य चिकित्सा अधिकारी को इस बात के लिए उनको अधिकृत किया एडी अपर निदेशक बरेली मंडल ने कि आप इनको हमारी हड़ताल को देखते हुए आप इनको तुरंत तत्काल दूसरे को चार्ज दिलवाया जाए, जिससे कि वहाँ की व्यवस्था सुचारू रूप से चल सके।
तो कितनी देर तक ये आज हड़ताल चली?
आज हमारा अल्टीमेटम ये था कि हमारा 3 दिन तक ओपीडी का कार्य बहिष्कार रहेगा, जिसमें कि हमारी इमरजेंसी सेवाएं यथावत जारी रहेंगी। लेकिन चूंकि हमारा पहले दिन ही ये कामयाबी हो गई, इसके लिए हम जनपद के मुख्य चिकित्सा अधिकारी और सीडीओ साहब मुख्य विकास अधिकारी Shahjahanpur को हम बधाई देते हैं कि उन्होंने हमारी तकलीफों को, हमारी परेशानियों को देखा। डीएम साहब से भी वार्ता हुई, डीएम साहब ने भी हमारी तकलीफों को देखे जो समाधान निकाला, उसके लिए वो सब बधाई की बात।
क्या इस समय नए महिला CMS की तैनाती की गई है?
हाँ, नए महिला CMS की तैनाती की गई। Dr Rajiv ranjan है, जो कि डॉक्टर अशोक रस्तोगी से ऑलरेडी सीनियर हैं, उनको चाय दिया गया है और वो अपना कार्यभार तत्काल प्रभाव से अपना।
तो क्या आप सुचारू रूप से चालू सारी सेवाएं हैं?
अब हम लोगों ने तुरंत, हमें आदेश मिला है, उसी के बाद में तुरंत हमने अपनी सारी सेवाएं तुरंत शुरू कर दी और आम जनता के लिए। और आज हमें अगर 2 बजे अस्पताल बंद होता है, अगर 3 बजे तक भी काम करना पड़ेगा तो भी हम लोग काम करेंगे, लेकिन सारी जनता का काम करके तभी जाएंगे यहाँ से।